अभी तक आपने देखा होगा कि एलन मस्क के किसी एक ट्वीट से बिटकोईन के दाम बढ़ गए या किसी कमपनी के शेर बढ़ गए ऐसा ही अब कुछ सोफ्ट ड्रिंक दिगज कोको कोला के साथ भी हो गया और ये फुटबोलर स्टार्प क्रिष्टिया ने और रोनाल्डो अपनी प्रेस कोंफरेंस में कुछ ऐसा किया कि कोको कोला कमपनी के शेर करीब 30,000 करोड रुपे तक गिर गए और कमपनी को बहुत ही बड़ा जटका लग गया अब आपको बता दे कि आखिर ऐसा हुआ क्या दरासल इस वक्त फुटबोल का सीजन चल रहा है और यूरो कप तो कोको कोला की बोतल और एक पानी की बोतल रखी देखी, रोनाल्डो ने वहां रखी दोनों कोको कोला की बोतल को हटा दिया और पानी की बोतल उठा कर कहा कि ड्रिינ्क वटर बस 25 सेकंड के इस पूरे वाक्यक आसर था कि कोको कोला के शिय धड़ा धड़ गिरने लगे और करीब 4 बिलियन डोलर तक गिर गए जानकारी के मुताबिक यूरोप में दोपैर 3 बजे मार्केट खुली थी उस वक्क कोको कोला के शियर का रेट 56.1 डोलर था आदे घंटे के बार रोनाल्डो की प्रेस कोंफरेंस हुई और उसकी कुछ देर बाद ही कोको कोला के शियर गिरने लगी और ये 55.2 डोलर तक पहुँच गए तब से लगातार कोको कोला के शियर में उतार चड़ाव चल रहा है आपको बताते कि कोको कोला यूरो कप का ओफिशल स्पोंसर है ऐसे में बतोर स्पोंसर उसकी ड्रिंक अधिकारी कारेकरमों में शामिल की जाती है इस विवाद के बाद कोको कोला ने बयान दिया कि खिलाडियों को प्रेस कॉंफरेंस या मैच के दुरान हर तिरह की ड्रिंक दी जाती है अब ये उन पर निर्भ़ करता है कि वो क्या लेना पसंद करते हैं ये हर किसी की चोईस है खैर हर किसी को मालूम है कि रोनाल्डो की गिंती दुनिया में सर्वस रेस्ट फुटबोलरों में से होती है शोशल मीडिया हो या फुटबोल फैंस उनके चाहने वाले हर कहीं है इससे पहले भी रोनाल्डो ने जंक फूड के प्रति अपनी नापसंदगी के बारे में खुला सा किया था और ऐसे में रोनाल्डो द्वारा दिया गया ये हलका सा संदेशी कोको कोला के लिए काफी महेंगा पड़ गया और कोको कोला की हालत खराब हो गई तो आप इस वीडियो को शेयर कीजे और जुड़े रही हेडलाइन्स इंडिया के साथ